हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में मैंने पिक किए हैं कुछ Best Spotting Error के क्वेश्चंस, जो कि सभी बैंकिंग और सभी SSC एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। ये नए पैटर्न के क्वेश्चंस हैं, इस तरह के क्वेश्चंस इस समय पूछे जा रहे हैं। तो ये CGL tier 2 और banking exams, particularly mains exam के लिए हाईली इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो देखिए, ये है नया पैटर्न, इस तरह के क्वेश्चंस इस समय एग्जाम्स में पूछे जा रहे हैं। पूरे वीडियो क्लास को प्लीज़ एंड तक आप देखिए, इसमें काफ़ी सारे कॉन्सेप्ट्स आपके क्लियर होंगे। अब यहाँ से इस सेंटेंस को पढ़िए। Another baffling change that I notice in him nowadays is that he avoids to speak to me. तो देखने से ये सेंटेंस सही लगता है। अब देखिए इसमें क्या गलती हो सकती है। देखिए, बैफलिंग का मतलब है कंफ्यूजिंग या परप्लेक्सिंग, ठीक है। तो इस सेंटेंस का मतलब ये है कि एक बैफलिंग चेंज जो मैं उसमें नोटिस करता हूँ आजकल, वो ये है कि वो मुझसे बात नहीं करता है। That he avoids to speak to me. देखिए, इंग्लिश में कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जिनके साथ हम टू प्लस वी वन ना लगाते हुए, जैसे यहाँ पर टू प्लस वी वन लगा हुआ है, अवॉइड के बाद to plus V one speak लगा हुआ है। तो इंग्लिश में कुछ ऐसे वर्ड होते हैं जैसे अवॉइड है, इंजॉय है, प्रैक्टिस है, स्टॉप है। इसके बाद एक वर्ब के बाद जब दूसरी वर्ब आती है तो इसकी आईएनजी फॉर्म का हम यूज करते हैं। तो यहाँ पर हम अवॉइड्स टू स्पीक ना बोलते हुए अवॉइड स्पीकिंग बोलेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से सी पार्ट में इसमें गलती है। तो इस तरह की टिपिकल जो मिस्टेक्स हैं ये बैंकिंग SSC एग्जाम्स में पूछे जाते हैं और इसमें सेंटेंस काफ़ी लंबा होता है और जो मिस्टेक होती है, जो एरर होती है, बहुत सटल होती है, एक छोटी सी मिस्टेक होती है जो कि काफ़ी मुश्किल होता है उसको पकड़ना, ठीक है। अब यहाँ पर देखते हैं दूसरे सेंटेंस को। I asked him how could he go out if if it started raining. मैंने उससे पूछा कि वो बाहर कैसे जाएगा यदि बारिश शुरू हो जाती है। अब यहाँ पर ध्यान से देखिए, ये देखिए ये भी एक, एक टिपिकल SSC सेंटेंस है, काफ़ी बार पूछा जाता है इस, इस, इस कॉन्सेप्ट पर। तो यहाँ पर देखिए हाउ डब्ल्यू एच वर्ड है और उसके बाद ये हेल्पिंग वर्ब है, यानी ये क्वेश्चन का एक पैटर्न यहाँ पर दे दिया है, जबकि ये सेंटेंस क्वेश्चन का नहीं है, ठीक है। तो इसको ध्यान से देखिए, यहाँ पर हाउ कुड ही ना बोलते हुए आप बोलेंगे हाउ ही कुड, क्योंकि ये क्वेश्चन नहीं है, इसलिए, इसलिए क्वेश्चन पैटर्न में इसको नहीं लिखा जाएगा, इसको अफर्मेटिव पैटर्न में लिखा जाएगा। यानी ये जो पार्ट है ये आपका गलत है, हाउ ही कुड लिखा जाएगा, यानी ये जो पार्ट है ये बी पार्ट है, तो बी इसमें आपका आंसर होगा। अब यहाँ पर देखिए एक छोटा सा कॉन्सेप्ट आपका चेक किया गया है कि सेंटेंस पढ़ते हैं वन ऑफ द स्टेट। अब देखिए वन ऑफ द पढ़ने के बाद जैसे ही आप यहाँ पर आते हैं तो यहाँ पर आप देखिए One of the, one of the का मतलब है कि बहुत सारी चीज़ों में से किसी एक चीज़ को आप चूज कर रहे हैं। इसका मतलब ये है कि वन ऑफ द के बाद आने वाली जो नाउन है यहाँ पर, ये जो नाउन है ये कैसी होगी, ये होगी प्लूरल में, यानी यही सबसे बड़ी गलती है। और SPOTTINGERROR में आपको ये देखना होता है कि जैसे ही आपको गलती मिलती है वहीं पर आपको उसको स्पॉट करना है और उसके बाद फिर आपको आगे बढ़ना है। तो इसमें होगा स्टेट्स ना कि स्टेट, और यही इसमें गलती है। चलिए आगे देखते हैं हार्डली द इंस्पेक्टर। देखिए इस सेंटेंस में क्या है, इंग्लिश का एक रूल है कि जब भी कोई सेंटेंस निगेटिव वर्ड या semi negative word, negative word होते हैं जैसे नो हुआ, नेवर हुआ, सेमी निगेटिव वर्ड होते हैं हार्डली, हार्डली का मतलब होता है मुश्किल से। तो सेमी निगेटिव वर्ड से जब हम किसी सेंटेंस को स्टार्ट करते हैं तो सेमी निगेटिव वर्ड के बाद यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब का हम यूज करते हैं। तो इसमें हम हार्डली द इंस्पेक्टर हैड ना बोलते हुए इसमें हम बोलेंगे हार्डली हैड द इंस्पेक्टर, ठीक है, यानी जो हैड है ये पहले यहां पर आएगा। तो फर्स्ट सेंटेंस यानी फर्स्ट पार्ट इसका गलत है, फर्स्ट इसका आंसर होगा। आगे हम देखते हैं since his arrival at the native town he is trying to. देखिए ये जैसे हम लोग टेंस पढ़ते हैं तो एग्जाम में जो टेंस आते हैं उसका एप्लीकेशन आपको समझना होता है, केवल रटना ही होता है। देखिए since his arrival at the native town, मतलब जब से वो नेटिव टाउन में आया है, जब से वो नेटिव टाउन में आया है तब से लेकर अभी तक, ठीक है, वो किसी काम को कर रहा है, ही इज ट्राइंग। अब देखिए सिंस और फॉर का प्रयोग हम किस में करते हैं, हम perfect and perfect continuous tense में करते हैं सिंस एंड फॉर का प्रयोग। लेकिन इसमें यहां पर आप ध्यान से देखिए कि यहां पर तो ये कंटिन्यूअस टेंस का यूज हो रहा है, यानी यहां पर हमें परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस का यूज करना पड़ेगा क्योंकि इसमें सिंस का हमने यूज किया है। Since his arrival at the native town, he is की स्थान पर हम बोलेंगे he has been trying to the best of his power. तो SPOTTINGERROR के जितने भी क्वेश्चंस आपसे या बैंकिंग में, SSC में, किसी भी एग्जाम में जो पूछे जाते हैं, डेफिनेटली वो कॉन्सेप्ट पर आधारित होंगे। वहां पर आपको आपसे कॉन्सेप्ट का एप्लीकेशन आपसे पूछा जाएगा, तो कॉन्सेप्ट को समझना बहुत जरूरी है। अब यहां पर देखिए, in various parts of the country ponds just dry down in the scorching heat of summer. मतलब, अ, कंट्री के काफी सारे पार्ट में पॉन्ड्स यानी तालाब जो होते हैं वो सूख जाते हैं जब स्कॉर्चिंग हीट पड़ती है। स्कॉर्चिंग हीट मतलब झुलसाने वाली जो गर्मी पड़ती है। तो यहां पर एक फ्रेजल वर्ब आया है ड्राई डाउन। तो ड्राई डाउन का क्या मतलब है? ड्राई, ड्राई डाउन का मतलब है किसी का, किसी का एक्साइटमेंट लेवल कम हो जाना, किसी की एनर्जी कम हो जाना, ड्राई डाउन। पॉन्ड्स के सूखने के सेंस में हम जो सही फ्रेजल वर्ब है वो है ड्राई अप।
ना कि ड्राई डाउन। ड्राई डाउन हम दूसरे सेंसेस में यूज़ करते हैं, जैसे किसी का एनर्जी लेवल कम है, एक्साइटमेंट लेवल कम है, उस सेंस में हम यूज़ करते हैं। पॉन्ड्स के सेंस में हम बोलेंगे ड्राई अप। तो बी यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। He lay the watch on the table and then forgot all about it when he went out. मतलब उसने उस घड़ी को टेबल पर रख दिया और बाद में उसके बारे में सब कुछ भूल गया जब वो बाहर गया। देखिए रखने के लिए जो वर्ब है वो है ले, एल ए वाई ले, और इसका सेकेंड फॉर्म है लेड, एल ए आई डी। ठीक है, तो ये जो वर्ब है लाई, ले, ये काफ़ी कंफ्यूजिंग है, तो इससे संबंधित क्वेश्चंस डेफिनेटली पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर हम ले का मतलब तो एक्चुअली लेटना होता है, ठीक है, तो घड़ी घड़ी लेट नहीं सकती है, घड़ी को रखने की यहाँ पर बात हो रही है। तो ले और laid, L A Y, L A I D आएगा यहाँ पर, लेड। ठीक है, तो ए इसमें आपका सही आंसर होगा क्वेश्चन नंबर सेवन का। आगे हम देखते हैं, although he draws a reasonably good salary, he has a large family to support and finds it difficult to make both ends meet. देखिए, although he draws a reasonably good salary, although he, he के बाद इसमें एस लगा है जो कि सही है। ऑल्दो ही ड्रॉज, ए इसमें एक्चुअली गलती से डबल बार आ गया है लेकिन वो सही है, यानी ये गलती से आ गया है। A reasonably good salary, reasonably इसमें एडवर्ब है, गुड एडजेक्टिव है, ठीक है, सैलरी नाउन है, इस नाउन को मॉडिफाई किया है इस एडजेक्टिव ने, इस एडजेक्टिव को मॉडिफाई किया है इस एडवर्ब ने, और चूंकि सैलरी एक काउंटेबल नाउन है इसलिए ए का प्रयोग यहाँ पर किया है। तो ये जो फ्रेज है ये तो सही है, ठीक है, हालांकि उसकी सैलरी काफ़ी ज़्यादा है लेकिन फिर भी उसको डिफिकल्ट लगता है अपनी फैमिली के सारे खर्चे चलाने चलाने में। मेक बोथ एंड्स मीट का मतलब होता है कि income and expenses, both ends का मतलब होता है इनकम एंड एक्सपेंसेस, तो उसमें मैच करना उसको थोड़ा सा डिफिकल्ट लगता है, लेकिन फिर भी ये सेंटेंस सही है, इसमें कहीं कोई आ, गलती नहीं है। आगे देखते हैं, while it is apparent that biotechnological biotechnology offer significant benefits, adequate attention hasn't been focused. देखिए सबसे पहले इसमें थोड़ा सा मैं यहाँ पर बताता हूँ आपको। देखिए अटेंशन के बाद हम अटेंशन के बाद हम पेड वर्ड का लगाते हैं, pay attention, attention hasn't been paid ऐसे बोलना चाहिए। अगर यहाँ पर फोकस लिखा है तो फिर फोकस के बाद हम टू नहीं लगाते, फोकस के बाद हम ऑन लगाते हैं, लेकिन इसमें टू लगा हुआ है, ठीक है, तो इसलिए यहाँ पर सी पार्ट में सी पार्ट इसका सही आंसर होगा। चलिए आगे देखते हैं। Being a sunny day I decided to skip work and stay at home. मतलब चूंकि उस दिन धूप निकली हुई थी, मैंने अपने काम को छोड़ने की सोची और घर पर आराम करने की सोची। अब देखिए ये भी एक टिपिकल एग्जाम क्वेश्चन है।
यहां पर देखिए आई सब्जेक्ट है, ठीक है, और आई के साथ ये वर्ब लगी हुई है डिसाइडेड, लेकिन बीइंग जो, जो वर्ब है, बीइंग एक वर्ब है, इसका सब्जेक्ट कहाँ है? इसका सब्जेक्ट नहीं है। इसका मतलब ये है कि आई जो है इसको हम, हमें कॉमन सब्जेक्ट लेना पड़ेगा, इस वर्ब के लिए भी और इस वर्ब के लिए भी। अब देखिए आई के साथ डिसाइडेड तो जुड़ सकता है क्योंकि I decide कर सकता है, लेकिन I being a sunny day, यानी आई के साथ बीइंग इसलिए नहीं जाएगा क्योंकि आई सनी डे नहीं हो सकता, मैं सनी डे नहीं हो सकता, एक व्यक्ति सनी डे नहीं हो सकता, ठीक है। तो चूंकि आई जो सब्जेक्ट है वो इस पर अप्लाई नहीं होगा, इसलिए यहां पर एक सेपरेट सब्जेक्ट आपको लेना होगा, और डे के लिए हम सेपरेट सब्जेक्ट ही या शी नहीं लेंगे, डे के लिए हम सेपरेट सब्जेक्ट लेंगे इट, ठीक है। तो यहां पर इट आपका सही आंसर होगा, यानी इस क्वेश्चन में ए आपका सही आंसर है। नेक्स्ट हम देखते हैं we had to cancel our trip to Delhi because when we reach the railway station the train left. यहां पर देखिए किस तरीके से, कितने खूबसूरत तरीके से पास्ट परफेक्ट टेंस के कॉन्सेप्ट को चेक किया जा रहा है। We had to cancel our trip to Delhi, हमें दिल्ली के लिए अपनी ट्रिप को कैंसिल करना पड़ा था। क्यों? Because when we reach the station, क्योंकि जब हम स्टेशन पहुंचे तो ट्रेन वहां से निकल चुकी थी, ट्रेन निकल चुकी थी, ठीक है। तो पास्ट परफेक्ट टेंस का हमें यूज करना होगा यहां पर, यानी स्टेशन वो बाद में पहुंचे हैं, पहले ये ट्रेन निकल चुकी थी, तो यहां पर आपको पास्ट परफेक्ट टेंस का यूज करना पड़ेगा यहां पर, यानी सी इसमें आपका सही आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मैनी आ स्टूडेंट। मैनी आ का एक कॉन्सेप्ट है इसमें। देखिए ए के बाद हम सिंगुलर सब्जेक्ट लगाएंगे और सिंगुलर वर्ब लगाएंगे मैनी ए के बाद। तो मैनी का कॉन्सेप्ट तो यहाँ पर सही है, many a student has failed in the mathematics test but Dilip has scored hundred percent. देखिए हंड्रेड परसेंट क्या होता है, हंड्रेड परसेंट के साथ यहाँ पर एक नाउन का होना भी जरूरी है। दिलीप हैज स्कोर्ड, या तो आप बोल सकते हैं हंड्रेड परसेंट मार्क्स या आप बोल सकते हैं फुल मार्क्स, यानी सी इसमें आपका गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the general with over one thousand officers and soldiers. देखिए किसी सब्जेक्ट के साथ यदि हम विद लगाते हैं या अलोंग विद लगाते हैं या इन एडिशन टू लगाते हैं तो उसमें जो वर्ब आती है वो फर्स्ट सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आती है। ये है रियल सब्जेक्ट आपका। प्रपोजिशन के बाद, प्रपोजिशन के पहले जो सब्जेक्ट होता है वो है रियल सब्जेक्ट। अब जनरल चूंकि सिंगुलर है इसलिए यहां पर सिंगुलर सब्जेक्ट का हम यूज करेंगे। यहां पर हम हैव ना यूज करते हुए हैज का यूज करेंगे। चलिए आगे हम देखते हैं, if he wrote the examination faster and had answered one more questions. यहां पर हैड एंड वुड हैव का जो कॉन्सेप्ट है, जो कंडीशन नंबर थर्ड होती है, उसको बहुत ही खूबसूरती से यहाँ पर यूज किया गया है।
वुड हैव के साथ हम थर्ड पार्ट लगाते हैं, लेकिन इफ वाला जो पार्ट है इसमें हम हैड लगाते हैं। इफ ही हैड रिटन, यहां पर हम ऐसे बोलेंगे इफ ही हैड रिटन, यानी ए पार्ट इसमें गलत है। चलिए आगे देखते हैं, for decades there have been a debate. अब देखिए ये भाई यहाँ पर भी एक कॉन्सेप्ट को चेक किया गया है। देयर जो होता है, देयर से हम किसी चीज़ का एग्जिस्टेंस बताते हैं, और चूंकि देयर यहाँ पर आ रहा है, किसके लिए आ रहा है? डिबेट के लिए आ रहा है। किसके लिए आ रहा है? डिबेट के लिए। डिबेट कैसा है? सिंगुलर। तो इसलिए यहाँ पर हम हैव बीन न लगाते हुए यहाँ पर हम लगाएंगे हैज बीन। ए इसमें आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, Mohan is the one who always finds fault with whatever Ram does. Mohan एक ऐसा व्यक्ति है जो हमेशा आ, उसमें गलतियां निकालता है जो राम करता है, what ever Ram does. तो ये सेंटेंस जो है ये है आपका सही, इसमें आंसर होगा डी यानी नो एरर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, there is a need, there is a need, ये एक फ्रेज है, there is a need to, there is a need to के बाद हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाते हैं, आईएनजी फॉर्म नहीं लगाते, यानी ए इसमें सही आंसर आपका होगा। आगे का क्वेश्चन देखते हैं, we know where it begins but we don't know where it ends. ये काफी अच्छा सेंटेंस है, वी नो, देखिए ये एक सेंटेंस है वी नो, ठीक है, आ, क्योंकि इसमें सब्जेक्ट है और एक ये वर्ब है, और यहाँ पर देखिए इट बिगिंस, ये सब्जेक्ट है, ये वर्ब है, और डब्ल्यू एच ये जो वर्ड है ये कनेक्टर का काम कर रहा है, ठीक है। उसी तरीके से यहाँ पर देखिए वी डोंट नो, यानी यहाँ पर वी डोंट नो तो एक सेंटेंस हो गया, और यहाँ पर यहाँ पर इट एंड्स एक सेंटेंस हो गया, और दोनों को सेंटेंस को कनेक्ट कर दिया वेयर से, ठीक है। फिर दैट का कोई काम नहीं है, यानी दैट इसमें सुपरफ्लुअस है। दो सेंटेंस को हम कनेक्ट कर रहे हैं डब्ल्यू एच वर्ड से, दैट इसमें सुपरफ्लुअस है। नेक्स्ट सेंटेंस हम देखते हैं, the simplest method of welding two pieces of metal together is known as pressure welding. काफी अच्छा ये सेंटेंस है, देखने में बिल्कुल सही लगता है। देखिए वेल्डिंग का मतलब क्या होता है? वेल्डिंग का मतलब होता है दो चीजों को साथ में जोड़ना, उसका मतलब ही वेल्डिंग होता है। वेल्ड का मतलब होता है ज्वाइन टुगेदर, ठीक है। तो इसलिए वेल्ड वर्ड के साथ ये टुगेदर जो वर्ड लगा है ये आपका सुपरफ्लुअस है, सी इसमें सही आंसर होगा। यहां पर हम देखते हैं one of the benefits of machine age, ये भी एक काफी अच्छा सेंटेंस है, देखने में बिल्कुल सही लग रहा है, लेकिन मशीन एज एक पर्टिकुलर एज है और इसको हम बोलेंगे the machine age, the machine age, B इसमें आपका सही आंसर होगा। तो इस तरीके से मैंने इसमें 20 सेंटेंसेस दिए हैं, हाईली यूजफुल ये सेंटेंसेस हैं। आई होप आपको ये पसंद आया होगा।
और ये ग्रेट वोकैब ई बुक है मेरी ढाई हज़ार वर्ड्स की, इसको यदि आपने अभी तक नहीं लिया है तो इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। वन फोर्टी नाइन रुपीज़ का प्राइस है, लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ आपको ये मिलेगी। हाईली यूजफुल ये बुक है, हज़ारों वर्ड्स इसमें दिए हैं, सिनोनिम्स, एंटोनिम्स, एग्जाम्पल सेंटेंसेस के साथ, कलरफुल फॉन्ट्स के साथ। तो इसको आप ज़रूर लें और इसके थ्रू अपनी तैयारी करें। हाईली यूजफुल ये ई बुक आपके लिए रहेगी। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही। ये हिंदी में था ये वीडियो, इसका कोशिश करूंगा कि इंग्लिश वर्जन भी मैं अपलोड करूं और उसको भी आप देख सकते हैं। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही। अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.